उज्वल भारत नियूज देश की पेखरावाज अपने अंदाज में नमस्कर उज्वल भारत नियूज पे आप सबी का स्वागत हैं कल वलसर के श्रम जीवी लोगों के द्वारा साथ दिन का यान एक सप्था का भागवत कथा का आयोजन किया गया रुखडिया तलाओ के पास और इस कथा में शामिल वे हजारों संख्या के लोगों ने इस कथा और आरती का महालाब लिया है कथाकार श्री प्रफुर्शुकला ने यही समझाते हुए कहा है कि हमारे सनातन धर्म को अगर उसे बरकरा रखना है तो हर वेक्ति के पास उत्रा समय नहीं होता कि वे रामायन और भागवत गीता जैसे घ्रंथों को पढ़ सके यही कथाकार के शब्दों के माध्यम से उनके कथा के माध्यम से सनातन धर्म का प्रचार विश्व के हर कोने में सकार्मत तरिके से कथाकार करते हैं और कल के इस कथा के दर्म्यान जय शाह बने श्री कृष्ण और उनकी धरम पत्नी अनेरी शाह वे बनी थी रुकमिनी और उनने श्री कृष्ण और रुकमिनी विवा के इस खुबसूरत कारेकरम में स्वयम को हिस्सा लिया और लोग इस श्री कृष्ण और रुकमिनी विव कि भागवद गीता के बात करें तो रुकुणी में श्री कृष्ण के पास संदेश भेजा था है नंद वंदन आपको ही पती के रूप में वरण किया है मैं आपको छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ विवा नहीं कर सकती मेरे पीता मेरी इच्छा के विरुद मेरे विव किती थी भी निश्ट 온 गई है मेरे कुलकी ही विवा के पूर्व होने वाली वधु को नगर के बाहर इनद पर शजज dah Roughwand स्रिज़कृ करने के लेकिल इसा धिल्या मंदिर में पहुंच कर मुझे पतबी रूप में श्रीकार करें तक यहीं आप नहीं पहुंचेंगे तो मै अपने प्राणों का परित्याग कर दूँगी, ऐसा रुक्मिनी जीने नंद वंदन भगवान कृष्ण को कहा था, और रुक्मिनी जी का संदेश पाकर भगवान श्रीकृष्ण रच पर सवार होकर शीगरही पुंदिन पूर की ओर चल दिये और उन्होंने रुक्मिनी के ब्राम्मर को भी रत पर बिठा लिया था श्रीकृष्ण के चले जाने पर पूरी घटना बल्राम की कानों में पड़ी थी और यह यह सोच कर चिंतित हो उठेदे के श्रीकृष्ण अकेले ही कुंडिन पुर्ट गए है अंतवक वे भी यादवों की सेना के साथ कुंडिन पर के लिए चल पड़े भगवान श्रीकृष्ण ने रुक्मिनी को द्वारका ले जाकर उनके साथ वीरीव दिवा किया प्रद्युमन उन्हीं के गर्ब से उत्पन होए थे जो कांदेव के अवतार थे श्रीकृष्ण की पट्रानियों में रुक्मिनी का महत्वपुन स्थान उनके प्रेम और उनकी भक्ति पर भगवान श्रीकृष्ण मुग्द हो चुके थे और उनके प्रेम और उनकी कई कथाये मिलती है जो बड़ी ही प्रेरक मानी जाती है ये कथा के आयोज़क रहे गमेश पटेल जी जिसको पुरा वलसार दैनी के नाम से भी जानता है और उन्हीं ने इस श्रम जीवी लोगों के लिए जो सुबह से लेकर शाम तक मजदूरी करते हैं मजदूर वर्ग के लोग जो रोखड़िया तलाओ के पास रहते हैं और उन्हीं के लोगों के लिए उनके घर के सामने घर के आंगन के सामने ही एक खुले मैदान पर इस साथ दिवस का भागवत कथा का महा आयोज़न किया गया और आज सात्वा दिन है और आज भीड़ बं महापसात का लाप उठाएंगे इस कथा में शामिल हुए हर विक्ति की आखे भर आये थी जब रुक्मेणी और श्री कृष्ण भगवान कृष्ण के विवाग के बंधन में बंदे वे देखा तो हर मा जब कन्यादान करते हुए दिखाई दी तो हर मा और हर पिता हर माता प पिता की आखे नम दिखाई दे रही थी तो हर माता पिता अपने बेटी को किसी और के हाथ सौपते हैं तब हर माता पिता की आखे नम हो ही जाती है तो यहां पर भी वही देखा गया वही माहौल बन गया था जब संपरदान किया गया जब कन्यादान हो रहा था तब यहां पे शामिल हुए हर माता पिता इस कारिक्रम को देखकर इस भगवान कृष्ण और रुक्मिनी की विवा को देखकर करने आदान करते वक्त हर माता पिता की आखे नम हो गई थी जदम जया जवा दता इदी मुना जया जवाबता त्व्यमारािक्रम धी दता कारणा किई तो तर्फी अभी नादा जो ते जो वाला तमें वाला तमें देश आता ताय दीवना जगमग जगमग था ताय दीवना जगमग जगमग था आर्फी वानाम खड़ा अभी है, आर्फी अन्दा जगमग था आर्फी नगवना तमी आज आता जगमग था, वाला तम कक खडं मकथ ताय तिवनान है जगमग था ताय दीवना जगमग था एक पुर्टरा भगत्वानों को पाओ बागतो नम्नम्ना पेपाई भगतो नम्नम्ना पेपाई गड़ा जगवजग बागता हे गड़ा जगवजग बागत्वानों अपाथा भगतो नम्नम्न पुझवजग बागत को नियुद्च अब करते हैं नमस्कार उज्वजग भारत नियुस पे आप सभी का स्वागत है राम कथा भागवद कथा शेद कथा हमारे देश में परमपराओ के साफ से वे एक पुरान है संस्कारों का देश पाना जाता है हमारा देश भारत अनेकता में एकता एक समय पर सोने की चीडिया कहा करते थे हमारे देश को लेकिन आज भी हमारा देश विश्व गुरू की तरफ आगे बढ़तावा नज़त आ रहा है हमारे देश में हर वर्ग के लोग हर ध्रम के लोग रहते हैं हर चाती के लोग रहते हैं लेकिन एक वर्ग ऐसा है इसका प्रमार बहुत जाता है वह है श्रम जीवी इसलिए हम बनाते हैं वर्कर्स डे पहली में को वर्कर्स डे यानि मजदूर वर्ग मजदूर वर्ग एक ऐसा वर्ग है जिसके बिना एक वलसर के बहुत ही सुन्दर सा एक भागवत कफा का आयोजन किया है और उसके हमारे कर्थाकार है अंगराश्टी इस दर पर इन्हों पना नाम किया है वो है श्री प्रफूल शुकला जी आपका बहुत स्वागा जै प्रफूल जी जहनेवाज पूजवल भारती इंगी चैनल के सब दर सुकर को मेला जैश याराम जैसी किस प्रका से इस पार का जो आयोजन ने बहुत अनोखा मैंने देखा तो कैसा आयोजन लगा आपको इस पार जो आयोजन किया है वो श्रंग ज यहां के जो लीडर है हमारे परमेश बाई पटेल डैनी उन्ने ये कार्ये का आयोजन किया महहनत लगाई अकेले बलपन ये पूरे विष्तार को स्रम जीवी लोगों को भागवत कथा सुने कि इसलिए रात्री वागवद कठाट्रायोदिंग कि इतना ही लुद में को न अरफ इया है कि जिस करूब पएसा है कि मृष्टर्ण करको आंगी कठाश्य क्या कि जैसे गंगा का अउत्रन भगिरत राजह में किया था, उस तरह ये रमिजबाई डेनी यहां के भगिरत है, इसने भागवत रुपी गंगा का अउत्रन किया है, और इतने अच्छता दिन है, मैंने इतने दिनों में देखा है, कि लोक भले गरीब है, लोक भले ही पमजोर है अ वह सही माने में अम्भीर माने गए तो आज ये रखोरिया तराव के अंदर जो भागवत कथा चल रही है इसने ये सिद्ध किया कर दिया है हिंदुस्तान की संस्कृति कश्मीर से कज्ञा कुमारी तक और द्वारिका से जिब्रुगर तक पूरे भारत वर्ष की संस्कृति का दर्शन यहां भागवत कथा में दिखाई दे रहा है हम हिंदु है हम सनातनी है हम राम कृष्ण और शिव के उपासक है महा जगदंबा के माताजी के उपासक है ये बात आनी वाली पेडी को जो न्यू जनरेशन है उसको इस कथा से मिल रहा है इस देश की जो धड़ो हर है ये लोग है बिल्कुट अपना श्रम श्रम ताकत देका अप पुरे देश को विकासके और लेके जारेगी कि उनके मिना तो कोई इंडस्ट्री भी नहीं चल सकती कि फैक्ट्री भी नहीं चल सकती हर जगा अगर एक मकान बनाना होता है अवेट इस देश की जोड़ो हर है ये लोग है इससे ही धर्म टिका हुआ है वो अपने पास कुछ नहीं होने के बाद जूद भी धर्म के लिए संस्कृति के लिए और हमारे परमपरा के लिए सदेवत अपर लेंगे हमारे नमेजबाय देनी के साथ हमारे शारदाविन देने यहां बैठी है इस कथा के अंदर जूड के उसने बहुत ही बढ़िया काम किया है और इस कथा को सफल बनाने के लिए देन राव जूड़े हुए लेते हैं आज रुक्समनी विवा का अउसर है हमारे प्रविन पवार जान बारात लेके आने वाले हैं हमारे चैटाली बीन हीरन भाई पठेल रुक्समनी के पक्षम हैं हमारे अलकाबिन तुलसिदास धिमर मौसाला देके आ रहे हैं और बड़े भाव से धुमधाम से यह भगवान कृष्ण और रुक्ष्णी का विवा आउसर यहां मन यहां पर श्रम जीवी लोगों के लिए उनके घर के आंगन में उनके आस पास कथा आध गुर। जो आजन किया है उच्छे है ति वो इस कथा को लेकर ख्यास रखते हैं आपना बहुत स्वागत है लेनी जी तम यह शू यह कई वीचार आवी निया अट्रो सरस्वे तो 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 यह इना माटे श्रेस के वा मांगो छो खासके आपना स्वाम जी वी वर्गुणा जे लोग अधिवासियो त्याहावी ने राम कथा चालती है अन्या आशू पाड़ी पाड़ी ने रोता आता तर मने घणा समय तियो तियो कि विस्ताना लोको ना अंदर मा रदैमा भगवान माते एक बो बोतु वह इंदर जगाम बनावी ने राखे ने पौन एलो को सवार काम नोकर अधिये जाई सांजियावे एले लोको कोई पन वस्तुमा पहुची सकता नती अन्य उपन एकलो है छो के हूं थोड़ू भणू डोड़ी सकूँछों पर ज्यारे संद सीने जो लाब्बू होई तो मोटो खर्चों होई छे तो आ विस्तान ना तमाम लोकों मने चाहे चें पर जिस्वरस्ति नगरपालीकाना अन्दर नगरपालीकाना सभ्यतरी के चूताउं छो ने मारा साते रहिला छे तो आ लोकों ने आ कथा नो लाब मढ़े इसाबे बापूने वात करी अपड़े किये चे के बापू है कि दू कि आ विस्ताना लोकों ने एक भगवान नों सम सिओने श्वरस्तियों ने श्लाउं विस्ताना लोकों ना रधाई म सिमध भागवत नों एक रस समरा सुत्रे अन्ने यह लोको ए धुनमा आविजाई अने कायाम माते एलो को ये भगवार नी घर भक्ती करता चे नाते अधिक पक्ती करता ताई एना माते मारी तमारे यां कता करवी छे तमें मंदप अने एपन बापु ये मंदपना माते पन जे अमारा संका बैपतेलने वाद करी छे, जे साउन लावान एपन बापु लाया छे, अना अंदर अमारों अम्मुकेट फाड़ो छे बागी बद्धो बापुनों छे, अने बापु या आयोजन एक्ट्रू सरस्काईरू अमने पूताने संतोस तेग्यो, अने यहना जेतला आपी आदिवासियो छे अमारा भईयो, एना साथे विजा लोको पन ही आवे छे, अने कथाना अंदर एकली संतोस ती साम्ती ती साम्बणी, अने एवु बदू मन्ना अंद उतारे छे काजे, कथा छाई गया पची पन, दिवस दर्म्यान पन, आया पची पन चर्चा थाए के बापू आज साथ दिवस पची जसे पेनिक चर्चा आखो वरस चालू रहे से, तो उम्हों तो यू मानू छों का विस्तर मा बापू ये जिस साहकार आई पोचे, घिमना लिदे, अमारा आदिवासियों मा एक भक्ती नू, एक सानातम धर्म जिछे, इच्छे, इच्छे के सिमत भागवत थे इचे, तो अवे पची ती आपने एम किये के भई, आपने राम कथा थाई, एटले अवी रिते चालती रहे कथा, एवी मारी पूता नी बावना चे, अने ये तो अब आपू आपू आमने चोक्कस खबर चे, क्या याना लोको पन अवे पची निमारा स पांच बस लोको आए जन्मा चोड़ा से, चोक्कस, खुब खुब आवार तमारों रमेश भाई, बहुत स्टा आईए बात करते हैं, इस इस श्रम जीवी में जो भागवत कथा का आजन किया गा है, हमाई साथ एक महीला सब भी बैठी है, जिनका आई शार्दा इसे पूछ कि वर्गों के यक्तियों के लिए, हो क्या सोच रखती है, परलों का स्वागत करते हैं, शादा जी तमारों खुब स्वागत छे, नमस्ते, नमस्कान थे, तमी जैश यारम, तमी श्रम जीवी ने अभू का अफसर मड़े, बद्दा बहुँ खूद छे, औने बाकू ने जाना के अटला दिवस्मा तथा प्रती भी गई, एक माहल बनेगी हो तुके, बद्दा खूद छे, बद्दा खूद छे, नदे जोड़े, आपने जोड़ाई जाए छे, ते संपर्ग से बंधन से, एक कोई ते स्कूटे नहीं हो थे, धन्यवाद, बहुत सही का शादा जी जाने, कि जिस प्रक्रासी बंधन बंध गया हे, साथ दिनों का जो एक बंधन बन जाता है, वो साथ जल्बों के लिए बंधन बन जाता है, एसा ल्ड़त थे कि हर दिन एक नया कायक्रम को लेकर ऑक जाएन तो必ा कि पूरा साल वोलों याद रखे इसी प्रकासी बातुद हर के रदे में बस जाते हैं और श्रे कृष्णा और अज यहां पर विभाव दिखाया जाएगा इस कथा के माद्यम से भागवद पढ़ना आसान है लेकिन हर कोई भागवद पढ़ने के समय नहीं निका सकता इसरे कथा कार्थ इस भागवद को रामाया को उनके शब्दों के मा अग्याव ट्र करते हैं उजवल भाराथ हमिसे प्रैस करता है इस प्रगार के सब्सक्राथ कार्यक्रम हर जगाव हर लोग तक पहुंचे उजवल भारत में देश की प्रकर आवाज सीवा मटडा जाया-गे श्रंग जीवी वर्क के भागवद जाक अटके नहीं से धन्यवा तर्फाव नो साजे महाप्रसाद कतापती गया पछी महाप्रसाद रात्वा माँ आए उचे एक शुजना अने बीजू हिंदू संस्तूति ने अने सनातन धर्मने नष्ट करी देवा मादे कितला प्रियास थाई छे किवा किवा सरीयंत्रों थाई छे आपने हिंदू दिक्रियों ने फसावी ने एने गमे देम करी दे फोसलावी ने साइब जे एक सर्यंत्रों चाले जहादेश माइनी सावे धक्वेराला स्टोरी नामनों एक फिल्म आए उचके अने कुछ श्यूजी महाराज तरफ थी अधीज मेहनों ने पचित रमसो बेहनो थाए के चार सो बेहनों थाए बदीज महनों ने खेतर मा लए जाई अनि तक्वेराला स्टोरी नामनों चित्र फिल्म बतावा माव से रमेजबाई डैनी ने कमारे नाम को दावन देसे जितिकरी ने एरेजमेंट करवानी खबर पड़े तक्वेराला स्टोरी खासकरी ने जवान दिकरी ओछे एरे तो खास्त जोमी जोई है झाल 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 झाल